रायसेन बेगमगंज से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की स्पेशल रिपोर्ट। बाइक चालक हुआ दुर्घटनाग्रस्त, घटना स्थल पर ही हुई दर्दनाक मौत। कोहरे के कारण सबको कई वाहनों ने रौंदा, सब हुआ क्षत विक्षित। उत्तर भारत में हो रही बर्फबारी का रायसेन जिले में भी असर साफ देखा जा रहा है, जहां विगत 9 फरवरी से खराब हुए मौसम से अभी तक राहत नहीं मिल रही है। आज सुबह एक बार फिर घने कोहरे और तेज ठंड ने जनजीवन को पूरी तरह से प्रभावित कर दिया है। मौसम विभाग अभी तीन दिनों तक इस खराब हुए मौसम से राहत की कोई उम्मीद नहीं मिलेगी। ऐसा समय ही रात्रि के समय मोटरसाइकिल से ना निकलें। आप लोगों से बी न्यूज गुजारिश करता है कि ऐसे घने कोहरे के समय रात्रि के समय पर मोटरसाइकिल से ना निकलें। कभी भी कहीं पर भी दुर्घटना हो सकती है। घने कोहरे की वजह से सामने से कुछ भी दिखाई नहीं देता और अक्सर दुर्घटनाएं हो जाती हैं। कोहरे के कारण सबको कई वाहनों ने रौंदा, सब हुआ क्षत विक्षित। मौके पर पहुंची पुलिस, नगर पालिका के सब वाहन से पीएम के लिए भेजा गया सब। रायसेन जिले के बेगमगंज में हृदय विदारक दुर्घटना सामने आई, जहां एक बाइक चालक घने कोहरे के कारण सुबह करीब 9 बजे ग्राम बर्री के निकट पुलिया के पास लगे रेडियम बोर्ड से टकराकर पुलिया से दुर्घटनाग्रस्त हो गया। सड़क पर डला युवक के सब घने कोहरे के कारण दिखाई नहीं देने पर कई वाहन ऊपर से ही निकल गए, जिससे सबका एक हिस्सा बुरी तरह क्षतिग्रस्त हो गया। मृतक के अंग के कई हिस्से दूर जाकर बिखरे डले हुए मिले। सूचना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुंची। मृतक के पास मिले मोबाइल नंबर के आधार पर उसका सागर का निवासी होना पाया गया, जिसमें उसका नाम राम नरेश विश्वकर्मा, पिता उमाशंकर विश्वकर्मा, करीब उम्र 30 साल होना पाया गया, जो भोपाल में सुरक्षा गार्ड की नौकरी करता था और वहीं जा रहा था। मोबाइल नंबर के आधार पर पुलिस ने परिजन से संपर्क कर उन्हें बेगमगंज बुलाया, जिसके बाद सबकी शिनाख्त उपरांत सबका पीएम कराया गया। बी न्यूज एक बार फिर आपसे गुजारिश करता है, ऐसे घने कोहरे में शाम को सात बजे के बाद 20 किलोमीटर तक की भी यात्रा मोटरसाइकिल से ना करें, क्योंकि इस समय कोहरा ज़्यादा है, जिसकी वजह से पाँच फुट दूरी की भी चीज़ें दिखाई नहीं देती हैं। अचानक वाहन आ जाता है और दुर्घटना हो जाती है। इसलिए सजग रहें, सतर्क रहें और सावधान रहें। रायसेन बेगमगंज से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की रिपोर्ट।